हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज। दोस्तों, जैसे कि haryana GK से रिलेटेड दोस्तों हमारी सीरीज चल रही थी और 62 पार्ट के अंदर दोस्तों हमने बहुत सारे क्वेश्चन शानदार जो एग्जाम्स के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है अपडेट कर दी हैं। उनकी दोस्तों अलग से प्लेलिस्ट हमने बना दी है, वो पार्ट आप जरूर देख लें। और दोस्तों चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। तो बिना टाइम बर्बाद किए शुरू कर लेते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो वीडियो को दोस्तों स्टार्ट करने से पहले एक लाइक जरूर कर दें। बात कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। हिंदी माध्यम की प्रथम पाठशाला व प्रथम कचहरी दोनों झज्जर से संबंधित है, सही मिलान करें। वर्ष दोस्तों पूछा गया है कब, किस वर्ष जो है ये स्थापित की गई। यहाँ लगभग दोस्तों पांच क्वेश्चन हमारे यहाँ से कवर होते हैं। एक तो हिंदी माध्यम की प्रथम पाठशाला कहाँ स्थापित की गई, झज्जर के अंदर। किस वर्ष स्थापित की गई, तो 1914 के अंदर। दूसरा क्वेश्चन, हिंदी प्रथम कचहरी की हरियाणा के अंदर प्रथम कचहरी की स्थापना कहाँ पर की गई, तो झज्जर के अंदर। किस वर्ष की गई, तो 1919 के अंदर। चार क्वेश्चन तो दोस्तों हमारे ये हो जाते हैं। एक क्वेश्चन दोस्तों यहां से पूछा जाता है कि झज्जर के अंदर गुरुकुल की स्थापना कब की गई थी, तो गुरुकुल की स्थापना दोस्तों 1915 के अंदर की गई थी। पूरा पूछा जाए तो 16 मई 1915, 16 मई 1915 के अंदर झज्जर के अंदर गुरुकुल की स्थापना की गई थी। तो ये पांच क्वेश्चन दोस्तों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं जो हमें कवर करने जरूरी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, विश्व का प्रथम प्रथम 18 मंजिला श्री अग्रसेन ज्ञान मंदिर कहाँ बनाया जा रहा है? दोस्तों विश्व का प्रथम है, 18 मंजिला है, नाम दोस्तों इसका है श्री अग्रसेन ज्ञान मंदिर। वैसे दोस्तों बहुत सारे शानदार जो मंदिर है वो हमारे कुरुक्षेत्र के अंदर ही है, तो इसका भी राइट ऑप्शन हमारा सी रहेगा, कुरुक्षेत्र के अंदर। बिरला मंदिर है, लक्ष्मी नारायण मंदिर है दोस्तों, देवी कूप मंदिर है, ठीक है, और बहुत सारे अच्छे अच्छे मंदिर हैं जो हमने कल की वीडियो में एक सबसे बड़ा मंदिर पढ़ा था, तो वो दोस्तों हमारा बिरला मंदिर था, जिसकी जो स्थापना 1955 के अंदर किसी ने कमेंट बॉक्स के अंदर पूछा गया था, उन्होंने बताई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राचीन समय में हरियाणा में भूमि कर एकत्रित करने को क्या कहा जाता था? भूमि जो कर लिया जाता था प्राचीन काल में, उसको इकट्ठा करने को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों उसको दो नामों से जाना जाता था। एक तो नाम लिया जाता था मुसाहिब, और दूसरा जो नाम जो इसका लिया जाता था वो था साहिबे दीवान। साहिबे दीवान, दो नाम से उसको दोस्तों जो है पुकारा जाता था। तो दोनों के दोनों नाम HSSC exams में दिए जा सकते हैं। प्राचीन समय में हरियाणा में भूमि कर को एकत्रित करने के लिए जो उसका नाम जो संबोधित जो इनको किया जाता था मुसाहिब, और मुसाहिब सबसे पहले किसके द्वारा संबोधित किया गया था, तो सूरदास के द्वारा, ठीक है। साहिबे दीवान और मुसाहिब मुसाहिब दोनों का एक ही मतलब है। और एक दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है, खेतों में जुताई किस वार को होती है? तो 18वीं शताब्दी के अंदर खेतों की जुताई जो होती थी वो बुधवार को होती थी। ये भी दोस्तों कृषि से ही जुड़ा हुआ है क्वेश्चन, तो इसलिए कवर करना जरूरी है। 19वीं शताब्दी के अंदर खेतों की जुताई किस वार को होती थी, तो सोमवार को। ये दोनों के दोनों क्वेश्चन दोस्तों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। 18वीं शताब्दी में पूछा जाए बुधवार और 19वीं शताब्दी में पूछा जाए तो सोमवार रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, किस वर्ष सर्वोच्च न्यायालय ने हरियाणा दिल्ली के 5 किलोमीटर के जो एरिया में जो बनता है उसके खनन पर रोक लगा दी थी? राइट ऑप्शन की बात करें दोस्तों बी रहेगा सन 2002 वर्ष के दौरान। पूरा पूछा जाए छः मई 2002 वर्ष के दौरान जो है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा हरियाणा दिल्ली के पाँच किलोमीटर के दायरे के क्षेत्र पर रोक लगा दी गई थी। किस पर? खनन पर। राइट ऑप्शन क्या रहेगा? बी। पूरा पूछा जाए छह मई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष शेख चिल्ली के मकबरे को राष्ट्रीय महत्व इमारत का दर्जा दिया गया? राष्ट्र राष्ट्रीय महत्व की इमारत का दर्जा यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन रहेगा हमारा डी दोस्तों। उन्नीस सौ अट्ठावन वर्ष के दौरान जो है ये इसको राष्ट्रीय महत्व की इमारत जो है घोषित किया जा चुका था। तो दोस्तों शेख चिल्ली का मकबरा कौन नहीं जानता, हरियाणा के ताजमहल के नाम से इसको जाना जाता है। शेख चिल्ली का मकबरा दोस्तों थानेसर के अंदर है। निर्माण दोस्तों उन्नीस सौ सॉरी सोलह सौ पचास में दारा शिकोह शाहजहां के पुत्र के द्वारा जो है इसको करवाया गया था। डेविस रोस जो थे इसे ताजमहल के बाद दूसरी सबसे जो सुंदर है इमारत इनको इन्होंने जो है बताया था। ठीक है, तो यहाँ से तीन चार क्वेश्चन बनते हैं हमारे शेख चिल्ली मकबरे से जुड़े हुए जो हमें कवर करने जरूरी थे। एक क्वेश्चन दोस्तों कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि शेख चिल्ली के मकबरे के अंदर जो पत्थर जो यूज जो किया गया था वो कहाँ से लाया गया था। ठीक है, क्वेश्चन हमने वैसे करवा दिया है, वो आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। हरियाणा का नारायणगढ़ क्यों प्रसिद्ध है? जैसे महेंद्रगढ़ का अटेली प्रसिद्ध है और जैसे कि पानीपत का बाहोली प्रसिद्ध है, वैसे ही दोस्तों हरियाणा का नारायणगढ़ यानी अंबाला का नारायणगढ़, वैसे दोस्तों अंबाला का नारायणगढ़ ये बनता है। राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा सोना। ठीक है, सोने के नाम से, सोने के यहाँ दोस्तों खाने हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन बनता है हरियाणा का नारायणगढ़ क्यों प्रसिद्ध है, क्यों फेमस है? तो सोने के क्षेत्र में ये प्रसिद्ध है। अंबाला का भी कहा जा सकता है, हरियाणा का भी कहा जा सकता है। और पानीपत का बाहुली क्षेत्र क्यों प्रसिद्ध है दोस्तों? तो तेल के लिए, ठीक है, ऑयल के लिए। और महेंद्रगढ़ का अटेली क्यों प्रसिद्ध है, आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर रिप्लाई करोगे। ये दोस्तों तहसीलें लगा लो, कुछ भी लगा लो, तो ये हर एक जिले के अंदर कुछ ना कुछ चीज़ें जो है फेमस है, जो बार बार एग्जाम में रिपीट की जाती है। बंगाली साधु जो गौड़ीय मठ से संबंधित है, ये कीर्तन करते थे। किस भगवान का कीर्तन करते थे, क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है। राइट ऑप्शन की दोस्तों हम बात करें तो ऑप्शन रहेगा हमारा बी, भगवान कृष्ण की ये जो है कीर्तन करते थे। बंगाली साधु दोस्तों गौड़ीय मठ से संबंधित है और दोस्तों भगवान कृष्ण की ये पूजा करते थे और किससे संबंधित है, कुरुक्षेत्र से। एक दोस्तों कनफटे साधुओं से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। कनफटे साधु जो हमारे रोहतक से स्थल बोहर मठ से जुड़े हुए हैं, ये गौड़ीय मठ है दोस्तों, वो स्थल बोहर मठ है। दोनों के दोनों साधुओं से जुड़े हुए क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हरियाणा का कौन सा विश्वविद्यालय ए प्लस श्रेणी के अंतर्गत आता है? ए प्लस श्रेणी के अंतर्गत आता है। राइट ऑप्शन की बात करें तो दोस्तों बी रहेगा कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी या कुरुक्षेत्र जो विश्वविद्यालय है वो दोस्तों ए प्लस श्रेणी के अंदर आता है। दूसरी श्रेणी की बात करें, दूसरी ए प्लस श्रेणी के अंतर्गत कौन सा विश्वविद्यालय आता है तो दोस्तों वो आता है दयानंद विश्वविद्यालय। दयानंद विश्वविद्यालय जो दोस्तों कहाँ है, रोहतक के अंदर। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक दोस्तों चरण सिंह जो विश्वविद्यालय है ये कहाँ पर स्थित है और इसकी स्थापना कब की गई थी? आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर बताओगे इसकी स्थापना कब की गई थी और ये कहाँ पर स्थित है। हल्का सा क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेती हर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना कब शुरू की गई थी? खेती हर मजदूर, दोस्तों ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। इसके दौरान पूछा गया था कि इसके, इसके अंतर्गत जो कार्य करते हैं उनकी अगर दौरान मृत्यु हो जाए तो उनको राशि कितनी दी जाती है, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो 5 लाख राशि खेती हर मजदूर, मजदूर जीवन सुरक्षा योजना के अंतर्गत दी जाती है, ठीक है। और ये सुरक्षा योजना कब शुरू की गई थी? तो उन्नीस, सॉरी, 2014 के अंदर ये शुरू की गई थी। खेती हर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना 2014 के अंदर शुरू की गई थी। और कृषि कार्य के दौरान अगर मृत्यु किसी की हो जाए तो 5 लाख रुपए, और विकलांग अगर कोई हो जाता है तो दोस्तों उसको 2.5 लाख रुपए की राशि सरकार की तरफ से दी जाती है। बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पंचायती राज किस सूची में आता है? हल्का सा क्वेश्चन है, सोल्व करके आगे बढ़ते हैं। राइट ऑप्शन बी रहेगा 11वीं, ठीक है। पंचायती राज किस सूची में आता है? तो 11वीं सूची के अंदर ये आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का कौन सा जिला का क्षेत्र फाल्किन माना जाता है? फाल्किन वन, फाल्किन वन है दोस्तों ये, फाल्की वन, फाल्की वन के नाम से दोस्तों ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है। जैसे दोस्तों फाल्गु तीर्थ है, फाल्गु तीर्थ से ही हम याद कर, कर सकते हैं इसको। राइट ऑप्शन डी रहेगा कैथल, ठीक है। फाल्की अगर वन याद नहीं रहता तो हम क्या याद कर सकते हैं? तीर्थ याद कर सकते हैं, ठीक है। फाल्की या फल्गु तीर्थ से जुड़ा हुआ कैथल से बार बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी जाता है। और दोस्तों कैथल का ये कौन सा क्षेत्र के अंदर फाल्की वन आता है? जैसे टीक है, ढांड है, फतेहपुर कुंडरी है, ये कुछ जगह है यहाँ पर, ठीक है। वहां पर दोस्तों इस प्रकार के वन जो है वो पाए जाते हैं। और दोस्तों राज्य के फाल्की वन में कौन सी नदी बहती थी? क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों दवसदती फाल्गु नदी थी, वो यहाँ पर बहती थी। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इजराइल देश के सहयोग, इजराइल देश हरियाणा में को बढ़ावा देने के उद्देश्य से सहयोग कर रहा है। तो फलों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से सहयोग कर रहा है। इसके सहयोग से दोस्तों हरियाणा के अंदर मंजियाना परियोजना जो सिरसा से संबंधित है, ठीक है, बार बार क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। सिरसा की मंजियाना परियोजना दोस्तों इजराइल देश के सहयोग से सिरसा के अंदर शुरू की गई थी। तो राइट ऑप्शन इसमें क्या रहेगा? बी, फलों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में सर्वाधिक वृक्ष पाया जाता है। यहाँ पे दोस्तों वृक्ष से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है, कौन सा वृक्ष सर्वाधिक पाया जाता है? वैसे राज्य के वृक्ष दोस्तों पीपल हो जाता है। सर्वाधिक जो वृक्ष जो पाया जाता है तो राइट ऑप्शन बी रहेगा दोस्तों सरकंडा। सरकंडा सबसे ज़्यादा यहाँ पर पाया जाता है। सरकंडा के दोस्तों छोटे छोटे कुटीर उद्योग भी है और सरकंडा से रिलेटेड दोस्तों जो मूडे, मूडे समझते होंगे, हरियाणवी भाषा में मूडे बोलते हैं, जो चेयर से बनाई जाती है सरकंडा से। और इसके अलावा दोस्तों इसकी वृक्ष की मूंज निकालकर रस्सी भी बनाई जाती है, ठीक है। तो सरकंडा का बहुत प्रचलन है, छोटे छोटे जो है उद्योग भी इससे रिलेटेड बने हुए हैं हरियाणा के अंदर। तो हरियाणा के अंदर जो सबसे ज़्यादा वृक्ष जो पाया जाता है वो सरकंडा का वृक्ष पाया जाता है। राइट ऑप्शन क्या रहेगा दोस्तों? बी रहेगा। एक क्वेश्चन, सर्वाधिक झाड़ियाँ किस जिले में पाई जाती है? तो दोस्तों पहले झाड़ियाँ जो पाई जाती थी वो गुरुग्राम के अंदर थी, लेकिन अब किसका स्थान आ गया? तो महेंद्रगढ़ का आ गया, ठीक है। अब कहाँ पर पाई जाती है सबसे ज़्यादा झाड़ियाँ? तो महेंद्रगढ़ के अंदर, वर्तमान में पूछा जाए तो, ठीक है। एक खेजड़ी का वृक्ष दोस्तों पूछा जाता है, सरकंडा के बाद किसका पूछा जाता है? खेजड़ी का वृक्ष, वो भी दोस्तों हमारे महेंद्रगढ़ के अंदर पाया जाता है। सबसे कम खेजड़ी जींद में, सबसे ज्यादा खेजड़ी कहाँ पर पाई जाती है वृक्ष? महेंद्रगढ़ के अंदर।
बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किसके शासनकाल के दौरान पेहोवा उत्तरी भारत का व्यापारिक केंद्र था? उत्तरी भारत का व्यापारिक केंद्र दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। राइट ऑप्शन की बात करें तो डी रहेगा, मिहिर भोज के शासनकाल में जो पेहोवा जो कुरुक्षेत्र के जो है अधीन आता है, तो इसके मिहिर भोज के शासनकाल के दौरान पेहोवा जो है उत्तरी भारत का बहुत बड़ा एक व्यापारिक केंद्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, राज्य में हरियाणा राज्य में कुल कंजर्वेशन रिजर्व की संख्या कितनी है? कंजर्वेशन रिजर्व की संख्या दोस्तों यहाँ पे पूछी गई है। राइट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन रहेगा हमारा ए, दो कंजर्वेशन दोस्तों हरियाणा के अंदर जो है बनाए गए हैं। राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या पूछ ली जाए तो दोस्तों वो भी हमारी दो रहेगी। हरियाणा के अंदर कुल अभ्यारण्यों की संख्या पूछ ली जाए, क्या पूछ ली जाए? अभ्यारण्यों की संख्या, तो अभ्यारण्यों की संख्या दोस्तों हरियाणा के अंदर कितनी है? आठ है। ठीक है, ये क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में रिपीट किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड बहुमूल्य की खनिज की खोज, बहुमूल्य खनिज की खोज कहाँ पर कर रही है? बहुमूल्य वैसे दोस्तों हरियाणा के अंदर बहुत जगह पर खनिज मिलते ही रहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर भी हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो है वो हरियाणा के अंदर खनिज की खोज कर रहा है, वो कहाँ पर कर रहा है ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। राइट ऑप्शन की बात करें दोस्तों सी रहेगा तोशाम। तोशाम के अंदर ये जो है खोज की जा रही है, कहाँ पर? पहाड़ी क्षेत्र में, तोशाम के पहाड़ी क्षेत्र में। वैसे दोस्तों तोशाम के पहाड़ी क्षेत्र में पंचतीर्थ भी बने हुए हैं, वो जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं। तो राइट ऑप्शन क्या रहेगा? सी रहेगा। हरियाणा में ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए पौधा का वृक्षारोपण किया गया था, कौन से पौधे का? तो राइट ऑप्शन दोस्तों डी रहेगा, नीम का भी किया गया था, पीपल का भी किया गया था और बरगद का भी किया गया था। इन सभी जो पौधों का यूज जो है ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए जो है वो वृक्षारोपण किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से वह गांव जो पूरे हरियाणा में मशरूम उत्पादन में प्रथम है। दोस्तों मशरूम उत्पादन की हम बात करते हैं तो सोनीपत जो है हमारे दिमाग में आ जाता है, लेकिन यहाँ पे गांव पूछा गया है, तो गांव की बात करें तो राइट ऑप्शन दोस्तों ए रहेगा खुबड़ू गांव। ठीक है, सोनीपत सोनीपत का खुबड़ू गांव है, वहाँ से हमारे मनदीप भाई यूट्यूबर भी हैं, आप जानते होंगे, जो जॉब से रिलेटेड और कोर्ट केस से रिलेटेड जो है जानकारियाँ देते रहते हैं, उनका चैनल भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लें, बहुत अच्छी जानकारी वो देते हैं। तो खुबड़ू गाँव, ठीक है, हरियाणा का जो खुबड़ू गांव है मशरूम उत्पादन में उनका जो है प्रथम स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, नेस्ले उद्योग समालखा पानीपत में किस वर्ष लगाया गया? नेस्ले उद्योग की दोस्तों बात की गई है समालखा की। राइट ऑप्शन की बात करें तो ए रहेगा 1912 के वर्ष के दौरान नेस्ले उद्योग समालखा। समालखा भी ऑप्शन दिया जा सकता है, पानीपत भी दिया जा सकता है, इसलिए दोस्तों मैंने दोनों के दोनों ऑप्शन इसमें ऐड किए हैं। तो राइट ऑप्शन क्या रहेगा इसमें? ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा के किस जिले से मानव की सबसे पुरानी बस्ती के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? क्वेश्चन पूछा गया है, सबसे मानव की सबसे पुरानी बस्ती के जो साक्ष्य मिले हैं वो कहाँ से मिले हैं? राइट ऑप्शन की बात करें तो दोस्तों बी रहेगा फतेहाबाद। और दोस्तों कुणाल ऑप्शन भी दिया जा सकता है, तो कुणाल भी दोस्तों कहाँ पर स्थित है? फतेहाबाद के अंदर। इसके अलावा दोस्तों बाले का अग्रभाग यहाँ से मिला है, चपटी कुल्हाड़ी, मछली पकड़ने के कांटे भी मिले हैं, सोने का मुकुट भी यहाँ से दोस्तों मिला है, एक राजा का मुकुट भी मिला है, छः हजार साल पुराने पत्थर के मणके भी दोस्तों यहाँ से मिले हैं।
रिगल ग्राउंड जिसको दोस्तों कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों मकान के अंदर जो है सोने व चांदी के गहनों का एक खजाना भी मिला है एक मकान के अंदर, वो भी अच्छा क्वेश्चन हो सकता है HSSC exams के अंदर पूछ लिया जाए। बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हरियाणा में सरकंडा नामक वृक्ष क्यों प्रसिद्ध है? ये दोस्तों हम कर चुके हैं, सबसे ज़्यादा वृक्ष सरकंडा का पाया जाता है। तो दोस्तों इसके मूडे भी बनाए जाते हैं, मूंज की रस्सी भी बनाई जाती है और छोटे छोटे उद्योग जो है, कुटीर उद्योग भी इसके जो है स्थापित किए जा चुके हैं। तो राइट ऑप्शन क्या रहेगा? डी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, निम्न में से वह जिला जो अंतर्राष्ट्रीय मंडी से संबंधित नहीं है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय मंडी से संबंधित नहीं है। राइट ऑप्शन की बात करें तो दोस्तों सी रहेगा, हिसार। हिसार दोस्तों इस मंडी से संबंधित नहीं है, बाकी सभी के सभी जो ये हैं ये इस मंडी से संबंधित है। जैसे कि दोस्तों हम बात करें कि पंचकूला के अंदर भी एक अंतर्राष्ट्रीय मंडी है। पंचकूला के बात करें, बात करें पंचकूला के अंदर कौन सी अंतर्राष्ट्रीय मंडी है पूछा जा सकता है, सेब की अंतर्राष्ट्रीय मंडी है, ठीक है। गुरुग्राम की दोस्तों हम बात करें तो यहाँ भी एक अंतर्राष्ट्रीय मंडी है, फूल की अंतर्राष्ट्रीय मंडी है। गुरुग्राम के अंदर कौन सी अंतर्राष्ट्रीय मंडी है? फूल की। अगर दोस्तों सोनीपत, सोनीपत के गन्नौर की हम बात करें, किसकी बात करें? गन्नौर की, तो वहां पर भी दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सब्जी मंडी जो है स्थापित की जा चुकी है। तो ये तीनों की तीनों जगह दोस्तों मंडियां हैं। और इसके अलावा कोई ज़्यादा बड़ी कृषि से जुड़ी हुई एक मंडी है जो हमारी लाडवा से जुड़ी हुई है, ठीक है। जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि एशिया, एशिया की दूसरी सबसे बड़ी मंडी कृषि मंडी कहाँ स्थित है, तो लाडवा कुरुक्षेत्र के अंदर। ये सबसे ज़्यादा मंडियाँ पूछी जाती है। जो तीन मंडियाँ हैं ना हमारी, सबसे पहले मंडी अंतर्राष्ट्रीय सेब मंडी जो पंचकूला से संबंधित है, अंतर्राष्ट्रीय फूल मंडी जो गुरुग्राम से संबंधित है, अंतर्राष्ट्रीय सब्जी मंडी जो गन्नौर सोनीपत से संबंधित है। तो यहाँ से दोस्तों लगभग तीन क्वेश्चन हमारे शानदार जो है कवर होते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के 25 प्लस क्वेश्चन। वीडियो को दोस्तों एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। बाकी सभी के सभी पार्ट दोस्तों हमारे जरूर देख लें। तो मिलते हैं दोस्तों कल फिर नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चनों के साथ। तब तक दोस्तों नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।